Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. So friends, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं आज SSC CHSL का एग्ज़ाम हुआ है 2020 13 अक्टूबर 2020 का ये पेपर है, फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है जिसका हम एनालिसिस करने जा रहे हैं। इस वीडियो में मैथ, रीजनिंग और जीके के क्वेश्चन आपको मिलेंगे जो कि आपके एग्ज़ाम में पूछे गए थे। स्टूडेंट्स के द्वारा व्हाट्सएप पर मुझे बताया गया कि ये ये क्वेश्चन सर आए थे, तो कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे, कंप्लीट एनालिसिस आपको हम दिखाने वाले हैं। आप सभी को बता दें, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही ना भूलिएगा, क्योंकि सबसे पहले एनालिसिस हम ही देते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना और वीडियो को लाइक करना यार बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर से कहूँगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके, 100% रियल क्वेश्चन है, कोई भी इसमें टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। तो आज के एग्ज़ाम के सवाल हैं। पहला सवाल पूछा गया था, भारत की बैंकिंग प्रणाली के संदर्भ में एनईएफटी का क्या अर्थ है? तो इसके बारे में पूछा गया था एनईएफटी का क्या अर्थ होता है, तो इसका सही जवाब है राष्ट्रीय electronic fund transfer, national electronic fund transfer इसका मतलब होता है एनईएफटी। तो एनईएफटी की आपसे फुल फॉर्म पूछी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स, सरिस्का टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? सरिस्का टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही जवाब है राजस्थान राज्य में। राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो ये हैं अशोक गहलोत। कौन है? अशोक गहलोत राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं। आपसे नेक्स्ट आपका जो एग्ज़ाम है शिफ्ट का, उनमें पूछ सकता है। और पूछता है एक और, सांभर झील कहाँ पर है? तो ये सांभर झील भी कहाँ पर है? राजस्थान में ही है, जिसमें भारत का कुल 7% नमक उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स, कौन सी नदी गंगा की एक सहायक नदी है? कौन सी नदी? तो जो ऑप्शंस दे रखे थे उन ऑप्शंस में सही जवाब था गंडक नदी। जो गंडक नदी है ये गंगा की एक सहायक नदी है। इसी तरीके से सोन नदी ये भी गंगा की सहायक नदी है। इसी तरीके से यमुना नदी, जो यमुना नदी है ये भी गंगा की एक सहायक नदी है। और गंगा नदी के किनारे पर कानपुर शहर बसा हुआ है। कौन सा शहर? कानपुर शहर बसा हुआ है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। अभी जो फर्स्ट शिफ्ट का पेपर हुआ था 12 अक्टूबर को, उसमें एक क्वेश्चन आया था, भारत का दूसरा सबसे बड़ा नदी बेसिन किस नदी का है? तो गोदावरी का है। और पहला सबसे बड़ा नदी बेसिन है ये है गंगा नदी का। तो ये क्वेश्चन फिर किसी ना किसी शिफ्ट में रिपीट होने की संभावना है।
फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन मैथ्स से पूछा गया था। क्वेश्चन आया था ए बी सी की औसत आयु 25 वर्ष है तथा इनकी आयु का अनुपात तीन अनुपात पाँच अनुपात सात है। ए की आयु कितनी है? तो तीन लोगों की आयु कितनी है? 25, तो तीनों की कुल आयु कितनी होगी? 75 वर्ष होगी। कितनी होगी? 75 ईयर्स होगी। अब तीनों की एज का देखें यहाँ पर कितनी है, तीन पाँच आठ, कितना है? तीन पाँच आठ। तो टोटल मिलाकर अगर इसको देखें पाँच तीन आठ पंद्रह यूनिट, यानी पंद्रह यूनिट की वैल्यू कितनी है? पचहत्तर। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? एक यूनिट की वैल्यू होगी पाँच। तो एक की आयु निकालनी है, तीन में गुणा कर देंगे पाँच का, तो तीन गुणे पाँच आपका सही जवाब होगा पंद्रह साल। कितनी होगी? फिफ्टीन ईयर्स ए की आयु होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स, क्वेश्चन आया था किसे हाल ही में भारत का अगला थल सेना प्रमुख चुना गया है। देखिए थल सेना प्रमुख किसे चुना गया है? तो ये मनोज मुकुंद नरवणे को चुना गया है। किसको चुना गया है? मनोज मुकुंद नरवणे को ये चुना गया है। और ये किसकी जगह पर आए हैं? ये आए हैं जनरल बिपिन रावत की जगह पर। और जो जनरल बिपिन रावत हैं इनको क्या बना दिया गया है? भारत का पहला CDS, chief defence staff इनको बना दिया गया है। और फ्रेंड्स अगर आपसे नौसेना का पूछ ले, नेक्स्ट जो आपकी एग्ज़ाम होंगे उनमें नौसेना पूछ सकता है, तो ये हैं आपके करमबीर सिंह। कौन है? करमबीर सिंह, एडमिरल करमबीर सिंह। और अगर वायुसेना का पूछ लेता है आपसे तो वायुसेना वाले हैं कौन? आर के एस भदौरिया। कौन है? आर के एस भदौरिया साहब हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन पूछा गया था friends, the India of the idea of India पुस्तक के लेखक कौन हैं? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, द आइडिया ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका सही जवाब है दोस्तों सुनील खिलनानी। कौन है? सुनील खिलनानी। एक और पुस्तक है वो भी आपसे पूछ सकता है, कर्म योद्धा पुस्तक। कौन सी? कर्म योद्धा पुस्तक। ये किसके जीवन पर आधारित है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जीवन पर आधारित है। ये आपसे नेक्स्ट पूछ सकता है। और एक और बुक है एग्जाम वॉरियर, तो ये भी बुक किसकी है? तो ये भी ये पुस्तक है नरेंद्र मोदी द्वारा लिखी गई है, प्रधानमंत्री जी द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स, किसे देवानाम प्रिया, इसे बोलते हैं देवनाम प्रिय, देवनाम प्रिय बोलते हैं, तो किसे देवनाम प्रिय के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही जवाब है सम्राट अशोक को। सम्राट अशोक को देवनाम प्रिय के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर करेक्शन होगा और ये इसका आंसर यहाँ होगा देवनाम प्रिय। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आया था 1982 के एशियाई खेलों की मेज़बानी कौन से देश द्वारा की गई थी? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 1982 के एशियाई खेलों की मेज़बानी कौन से देश द्वारा की गई थी? तो ये भारत के द्वारा ही की गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स, इकतीस विद्यार्थियों की कक्षा में प्रारंभ से विराट का स्थान सत्रहवां है, अंत से कौन सा स्थान होगा? अगर टोटल बात करें तो क्लास के अंदर टोटल इकतीस स्टूडेंट हैं और विराट का प्रारंभ से कौन सा स्थान है? सेवनटीन्थ प्लेस है। कौन सा? सत्रहवां स्थान है। तो अंत से कौन सा होगा? तो इस प्रकार के क्वेश्चंस को करते हैं इकतीस माइनस का सत्रह प्लस वन, इस तरीके से करते हैं तो इसका होगा इकतीस और एक बत्तीस, बत्तीस माइनस का सत्रह, तो ये कितने बचेंगे? ये बचेंगे आपका बारह में से पंद्रह बचेंगे। कितना? तो पंद्रहवां स्थान होगा। विराट का स्थान कौन सा होगा? फिफ्टींथ प्लेस आपका होगा और यही इसका सही जवाब होगा। बहुत आसान सवाल से पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रीजनिंग से आया था और क्वेश्चन था इस तरीके से, एक सीरीज़ दे रखी थी और पूछा था कि इस सीरीज का नेक्स्ट टर्म क्या होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कौन सा पैटर्न बना हुआ है। तो नौ से गया उन्नीस की तरफ, उन्नीस से उनतालीस, उनतालीस से उनहत्तर, उनहत्तर से एक सौ उनसठ। अगर नौ से उन्नीस की तरफ जाना है मुझे तो नौ का गुणा दो से करके एक जोड़ना होगा तभी नौ से उन्नीस की तरफ। तो नौ दूनी अठारह, अठारह और एक उन्नीस। अब यहाँ पर देख सकते हो आप यही पैटर्न यहाँ पर बनना है, उन्नीस गुणे दो प्लस एक, तो ये भी क्या होगा, उन्नीस दूनी अड़तीस, अड़तीस और एक उनतालीस। ऐसे ही यहाँ पर उनतालीस दूनी अठहत्तर, thirty nine multiple by two plus one, तो उनतालीस दूनी अठहत्तर और एक उन्यासी। इसी तरीके से यहाँ पर बना हुआ है, इसी तरीके यहाँ। तो वन फिफ्टी नाइन में मल्टीपल करेंगे कितने का, दो का, और करेंगे एक ऐड, तो वन फिफ्टी नाइन का डबल कितना होगा, तो ये होगा तीन सौ अठारह प्लस एक करेंगे तो इसका सही जवाब होगा तीन सौ उन्नीस। तो इस प्लेस पर क्या आएगा, तीन सौ उन्नीस इस प्लेस पर आएगा, यानी कि इसका जो नेक्स्ट टर्म होगा वो क्या होगा, तीन सौ उन्नीस होगा। चलिए नेक्स्ट सवाल पूछा गया था, क्वेश्चन आया था उन्नीस सौ चौरासी में बिहार रत्न जीतने वाले प्रसिद्ध मधुबनी कलाकार कौन हैं। देखिए पूछता है मधुबनी कलाकार, जो मधुबनी मधुबनी पेंटिंग है ये किससे रिलेटेड है, तो ये बिहार से रिलेटेड है, ये भी क्वेश्चन आता है। और पूछा गया था उन्नीस सौ चौरासी के बिहार रत्न जीतने वाले प्रसिद्ध मधुबनी कलाकार कौन हैं, तो इनका सही जवाब है सीता देवी। ओके, आपसे एक क्वेश्चन और पूछ सकता है, भारत की पहली आईएएस कौन है? अगर महिला की बात करें तो ये है अन्ना जॉर्ज। इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है, कौन है? अन्ना जॉर्ज। अगर आईपीएस की बात करता है तो आपको पता ही है किरण बेदी। कौन है? किरण बेदी। तो ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, प्रसिद्ध तंगालिया साल भारत के किस राज्य से संबंधित है?
प्रसिद्ध तंगालिया साल भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो इसका सही उत्तर है गुजरात राज्य से। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन हैं? चलिए कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और ये हो सकता है आपकी नेक्स्ट जो शिफ्ट के एग्ज़ाम है उनमें पूछ लिया जाए। तो गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है, इसका जवाब आपको देना है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, पुस्तक idea for a billion reason किसके द्वारा लिखी गई है? एक पुस्तक है जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है idea for a billion reason, किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही जवाब है अमित दास गुप्ता के द्वारा। किसके द्वारा लिखी गई है? अमित दास गुप्ता के द्वारा पुस्तक लिखी गई है India for a billion reason. Next question पूछा गया था फ्रेंड्स, क्वेश्चन था मैथ्स से, ए और बी की वर्तमान आयु का अनुपात छः अनुपात पाँच है, पंद्रह वर्षों के बाद अनुपात कितना हो जाता है? नौ अनुपात आठ हो जाता है। यानी कि आज की डेट में अगर देखा जाए प्रेजेंट में तो अनुपात है पाँच अनुपात तीन, नौ अनुपात आठ कब हो जाता है? पंद्रह साल बाद। कितने बाद? पंद्रह साल बाद। तो अब कितना डिफरेंस है इसमें? सॉरी छः है ये और ये कितना है? पाँच। एक बार मैं रिपीट करके लिखता हूँ, छः अनुपात पाँच और ये कितना है? नौ अनुपात आठ। और यहाँ पर कितने का है? पंद्रह साल बाद। तो यहाँ पर डिफरेंस अगर यहाँ देखें तो सेम है तीन साल का, तो थ्री यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? तीन यूनिट की वैल्यू होगी पंद्रह, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी निकलेगी? पाँच। एक यूनिट की वैल्यू कितनी निकलेगी? पाँच निकलेगी, पाँच। तो हमें किसकी निकालनी है? एक ही वर्तमान आयु निकालनी है, तो पाँच में छः का गुणा कर देंगे तो छः गुणे पाँच उत्तर हो जाएगा तीस, यानी कि thirty years is the right answer. Next question पूछा गया था फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आया था रीजनिंग, रीजनिंग से। क्वेश्चन था कि इसमें कौन सा पैटर्न है और कौन सा नेक्स्ट टर्म होगा। तो आप देख सकते हैं सी डी ई इस तरीके से आई जे के एन ओ पी इस तरीके से दे रखा है। तो आप सी को तीन पे आता है, डी चार पे आता है, ई पाँच पे, आई नौ पे आता है, जे कितने पर आता है? जे आता है दस पे और के आता है ग्यारह पर, एन आता है चौदह, ओ आता है पंद्रह और पी आता है सोलह पर। कितने पर? सोलह पर। ओके, तो देखिए तीन से नौ पे जाने के लिए छः, चार से दस पे जाने के लिए छः और पाँच से ग्यारह पे जाने के लिए छः, नौ से चौदह पे जाने के लिए पाँच और दस से पंद्रह पे जाने के लिए पाँच और ग्यारह से सोलह पे जाने के लिए पाँच। तो पहले छः ऐड हो रहा है, फिर एक कम करके पाँच ऐड हो रहा है, तो अब कितना हो, ऐड होगा? चार ऐड होगा। तो इसमें चार ऐड करेंगे तो कितना आएगा? एन होता है चौदह पे, चौदह और चार अठारह, अठारह पे होता है आर, चार इसमें भी ऐड करेंगे तो ओ होता है पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस, उन्नीस पे क्या आएगा आर एस, और पी होता है सोलह पे, सोलह में चार ऐड करेंगे तो कितना बनेगा बीस, और बीस पे टी, टी ट्वेंटी, और इसका सही जवाब हो जाएगा आर एस टी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। तो क्वेश्चन पूछा गया था, कंप्यूटर से आया था ये सवाल, कंप्यूटर में बीसीडी का फुल फॉर्म क्या होता है। आपसे एएलयू की फुल फॉर्म पूछ सकता है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। आपसे पूछ सकता है सीपीयू की फुल फॉर्म क्या है, तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। इसी तरीके से सीडी की पूछ सकता है कॉम्पैक्ट डिस्क, लेकिन आपसे एग्जाम में पूछी गई थी बीसीडी की फुल फॉर्म क्या है, बीसीडी का पूर्ण रूप क्या है। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब है बाइनरी कोडेड डेसिमल यानी कि दशमलव। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, कांची किस राजवंश की राजधानी थी? तो जो कांची है ये किस राजवंश की राजधानी थी? तो पल्लव वंश की राजधानी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, वित्त आयोग का तेरहवां अध्यक्ष कौन है? वित्त आयोग का तेरहवां अध्यक्ष कौन है? तो डॉक्टर विजय एल केलकर। और जो डॉक्टर विजय एल केलकर समिति किसके लिए गठित की गई थी? तो इसका भी जवाब दीजिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, हाल ही में प्रसिद्ध हाल ही में विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी जेंडर गैप इंडेक्स में भारत का क्या स्थान है? तो इसमें भारत का एक सौ बारहवां स्थान है। चलिए फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम इतना ही करते हैं। ये क्वेश्चन वो क्वेश्चंस थे जो स्टूडेंट्स द्वारा दिए गए थे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को यार लाइक कर देना और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल भी करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. Second shift में फिर मिलेंगे।